हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है current affairs funda के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है विकास। आपने देखा 12 अगस्त को RRB क्लेरिकल का डे वन कंडक्ट हुआ, जिसमें चार अलग अलग शिफ्ट हुई। बहुत सारे लोगों ने पेपर दिया है और काफ़ी लोगों के मन में सवाल आ रहा है कि यार सत्तर पचहत्तर सब लोग ऊपर अटेम्प्ट कर कर आ रहे हैं तो कितनी CUTOFF होगी, क्या मेरा पेपर क्वालिफाई होगा या नहीं होगा, पेपर किस फॉर्मेट में था। देखो, अगर मैं यहाँ पर कहूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने इस पेपर को जब बनाया तो कहीं ना कहीं पर 75, 72 इतने 74 इतने अटेम्प्ट तो उन्होंने बना लिए थे। अब मैं अगर थोड़ा सा ब्रेक डाउन करूं दोनों सेक्शंस का, क्वांट का और रीजनिंग का, तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो कहेंगे मैंने 36 क्वांट में बनाए और 38 मैंने रीजनिंग में बनाए। कुछ ऐसे भी होंगे जो कहेंगे क्वांट में मैंने 35 बनाए, यहाँ पर मैंने 40 बनाए। तो अगर हम एक तरीके से ये देखना चाहें कि कोई 35 अगर क्वांट में बना रहा है, 35 रीजनिंग में बना रहा है, तो वो फिर भी 70 का आंकड़ा यहाँ पर टच कर ले रहा है। मेरे हिसाब से अगर आप गुड अटेम्प्ट्स की बात करोगे कि कितने बहुत अच्छे अटेम्प्ट्स हैं, अगर देखो एक्यूरेसी हमेशा मैटर करती है, अगर आपने इसको फॉलो करके 70 72 भी किए तो मुझे लग रहा है कि आपको आगे मौका मिल सकता है। ठीक है, आपको तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि IBPS का जादू जब आता है ना तो नॉर्मलाइज स्कोर में अच्छे अच्छे लोग शॉक्ड रह जाते हैं। वो यही सोचते हैं यार मैं कैसे बाहर हो गया, या फिर जिसकी उम्मीद कम होती है वो कहते हैं यार मेरा पेपर कैसे क्वालिफाई होगा, मुझे तो कुछ नहीं पता। तो इन सब चीज़ों के कारण मैं आपको बस यही कहूँगा कि ये अच्छे अटैम्प्ट्स हैं और इन पर आपको आगे की तैयारी करनी चाहिए। और हाँ, current affairs funda का आप मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, क्योंकि वहां पर आपको हर एक current अफेयर्स मिल जाएगा और साथ में लास्ट सिक्स मंथ के current affairs मिलेंगे, जिसमें महीने के 500 MCQs होते हैं, डिटेल्ड होता है, और बैंकिंग, फाइनेंस, कैटेगरी वाइज जी होता है, Static GK कवर होता है, वीकली, मंथली, डेली सब कुछ मिल जाएगा। ठीक है, प्लस रीजनिंग के वहां पर 100 प्लस पजल्स हैं मेंस लेवल के, तो आप उसको भी ऑप्ट यहाँ पर कर सकते हैं। अब देखो, जैसे कि डे वन का मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर सिनेरियो बताना चाहूंगा, जिस हिसाब से लोगों ने अपना अपना फीडबैक शेयर किया हुआ है, जहां पर बहुत सारे ऐसे लोग गाइस हैं जो 73 से लेकर आप ये मानकर चलें कि लगभग 73 से 78 के बीच में उन्होंने अटेम्प्ट यहाँ पर किए हुए हैं, अगर मैं शिफ्ट वन की बात यहाँ पर करूँ। ठीक है, अब आप ये देखोगे कि जो आपकी नेक्स्ट शिफ्ट हुई, shift number two, shift number three, shift number four, यहाँ पर भी हमें आंकड़े बहुत ज़्यादा डिफर देखने को मिले, इसी के आसपास में ही सिमिलर थे। मतलब वही मैं कह सकता हूँ कि 72 से लेकर भाई 80 के आसपास में ऐसे बंदे हमें देखने को मिले जिन्होंने 72, 74, कोई कहेगा 76, 78 भी कहेंगे। और देखो, ये तो टू बी ऑनेस्ट मैं आपको बता दूं कि हर एक लेवल का बंदा होता है। कुछ लोग आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जो रीजनिंग में पूरे 40 बना कर आए होंगे, क्वांट सेक्शन में उन्होंने 39, 38 ऐसे अटेम्प्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल फैक्ट है। अब ये आप देख लीजिएगा, जब दो दिन एग्जाम हो रहा है और कहीं पर वेरिएशन होता है तो मार्क्स इंक्रीज भी होते हैं और मार्क्स डिक्रीज भी होते हैं। ठीक है, दोनों चीज़ें रहती हैं। बस मेरे हिसाब से अच्छी अच्छी तरीके से अगर आप पेपर बना रहे हो तो 72 73 जो है एक अच्छी खासी श्रेणी में यहाँ पर अटेम्प्ट में इनको मानूंगा, ठीक है। बाकी जो पूरे पूरे बना कर आ रहा है चालीस चालीस, तो वो तो ये तो ना पूछे कि मेरे चांसेस हैं या नहीं है, उनके अच्छे से चांसेस यहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो आप आगे की अपनी तैयारी करिएगा और ये बिल्कुल भी मतलब मत समझना कि यार कोई पर्सन ऐसा है जो कहते हैं मैं 65 बनाकर आया हूँ या फिर 68 में बनाकर आया हूँ तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। अलग अलग जगह की अपनी अलग अलग CUTOFF आपको पता ही रहती है, क्योंकि ये जो CUTOFF का पूरा जो सीन है ना वो आपका हर एक रीज़न बेस्ड होता है, ठीक है। तो आपके रीजन में कितनी CUTOFF है, किस फॉर्मेट में जा सकती है, ये तो कहना बहुत जल्दबाजी होगी, लेकिन हाँ जिस हिसाब से हम एक अच्छी तैयारी के ऊपर बात करें तो मुझे लग रहा है कि सत्तर बहत्तर तिहत्तर वाला अटैम्प्ट अच्छा है। बट 68, 64, 65 ऐसे भी कुछ एरियाज आपको देखने को मिल सकते हैं जहां पर कुछ रीजंस में अलग अलग कैटेगरीज की इतनी CUTOFF में देखने को मिल जाए, ठीक है। बट अनरिजर्व कैटेगरी में अगर मैं बात करूं, जैसे यूपी हो गया, अलग अलग जगह हो गया, तो यहाँ पर तो आंकड़े 70 प्लस जाने की पूरी पूरी उम्मीद यहाँ पर रहेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो आ, कई सारे लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि यार क्या करूं, तैयारी ना करूं, ये है वो है। तो बस मैं तो यही कहूँगा कि आप आगे फर्दर स्टार्ट करो अपनी प्रिपरेशन और आपको मौका यहाँ पर मिल सकता है। और हाँ, current Affairs के लिए हमारा ऐप है, आप उससे अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, आपको अच्छी खासी तैयारी यहाँ पर देखने को मिलेगी। और प्लस जो पजल्स हैं, डीआई हैं, ये सब भी आपको अलग अलग फॉर्मेट में मिल जाएंगे, तो आप इसको भी देख सकते हैं। हंड्रेड प्लस मैं मेंस की पजल अपलोड कर रहा हूँ, तो आप इनको देखें, बहुत बेहतरीन है, आपकी प्रिपरेशन अच्छी होगी। और प्लस कंसेप्ट्स भी हैं, सबसे बड़ी चीज़, ठीक है, कंसेप्ट्स प्लस पजल, ठीक है, यही दो चीज़ें हमने यहाँ पर रखी है। अगर आप इनको बनाओगे तो आपको अपनी अच्छी खासी इंप्रूवमेंट देखने को यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। तो ये जो पॉइंट था मैंने यहाँ पर आपके साथ शेयर किया, प्लीज़ आप इस वीडियो को आगे फॉरवर्ड जरूर करेगा और आपकी जो भी ओपिनियन है, जो भी राय है, आप कमेंट सेक्शन में यहाँ पर बिंदास रख सकते हैं। Thank you so much guys, have a good day all of you once again, we will meet in next video.